फ्लिप्टन का वाइफाई मोशन सेंसर है मोशन सेंसर कई टाइप की होते हैं जैसे की जो नॉर्मल मोशन सेंसर स्विच जिसका आमने आगे वीडियो बता है मगर ये जो मोशन सेंसर है वो वाइफाई मोशन सेंसर है यानि कि हमारी जो Flipten की application है उसके साथ compatible रहेगा और आपको notification भी भेजेगा और automation जैसे की lights या फिर आप कोई भी चीज़ operate करना चाते हैं या scene create करना चाते हैं तो वो आप इसके साथ कर पाएंगे Flipten के सारे device इसके साथ compatible रहेगा तो चलिए इसका unboxing करते हैं तो यहाँ पर आपको user manual मिलती है यहाँ पर है motion sensor और साथ में आपको 3 meter की 2-way tape मिलती है और इसे आप अगर fix करना चाहें तो इसमें आपको screws भी मिलती है और इस plate से अलग हो जाएगा यहाँ पर strong magnet दिया गया है इसके साथ वो model fix हो जाएगा और वो आसानी से गिरने वाला नहीं है काफी strong magnet है आप इस plate को घुमा कर open भी कर सकते है यहाँ पर देख सकते हैं magnet है और यहाँ पर screw करने के लिए hole दिये गये है आपको wall mount करना है तो भी आसानी रहेगी इस तरीके से lock हो जाएगा और यह चिपक जाएगा किस तरीके से बढ़ा है यहाँ पर एक और magnet है ताकि वो एक दूसरे से चिपके और यहाँ पर same battery दी गई है जो दूसरे center में भी रहती है lithium iron की battery एक साल से भी ज्यादा आपको backup देती है यहाँ पर reset button है device reset करके आप app में इसको add कर सकते है तो motion sensor का use आप office में कर सकते है या फिर wardrobe, locker room या फिर hotel के store room में जहाँ पर कोई unauthorized entry होती है तो आपको पता चले, alarm बजे उसके लिए होती है यह motion sensor widely used होते है अगर motion detect हो तो camera start हो motion detect हो तो light on हो जाए अगर आप flipton के दूसरे products use करते हो तो उन सारे case में आप इसका automation कर सकते है इस wifi sensor को Alexa के साथ भी set कर सकते है इसके अलावा अगर motion sensor motion detect करता है तो हमारा जो smart alarm है उससे भी आप operate करवा सकते है यानि कि smart security alarm के लिए भी sensor को use कर सकते है कुछ ऐसी जगा जहां आप camera नहीं उसकरना चाहते जैसे कि आपको कोई beauty power है या प्रिस्पा है जहां पर customer को अपनी privacy रखनी होती है तो इस motion sensor का use करके